हेलो स्टूडेंट्स वेलकम टो एडिमि स्टार कोडा तो जैसे बच्चों अपने थमने लोग टाइटल जो देखी लिया होगा कि आज का वीडियो जो बच्चों बैक लोग के बारे में होने वाला है जिससे ज्यादातर जनता जो वो परेशान है कि सर बैक लोग इतना सारा ह हो चुका है कि अब उसको कैसे cover किया जाए क्या-क्या चीज़े आपको करनी है क्या चीज़े आपको नहीं करने तो यह चोटे से वीडियो को end तक जरूर देखना सारी की सारी चीजे बच्चों यहां से मापको जो एक एक चीज जो वह क्लियर करते हुए चलने वाला हूँ इस से related आपको और कोई भी guidance चाहिए तो आप यहां पे नीचे description में टेलिग्राम ग्रूप का वच्चों लिंक दिया हुआ है उसको जल से जल जोइन कर लीजिए वहां पे सारी information जो आपको वच्चों देते रहते हैं चलिए आर स्टार्ट करते हैं सबसे पहले तो आपके मन में यह आ रहा होगा कि sir 11th class जो है वो बच्चों का almost जिन्होंने पूरे साल अच्छे से preparation की है उन्होंने उनकी preparation complete हो चुकी है वो थोड़े time में 12th class का syllabus जो स्टार्ट करने वाले हैं लेकिन हमारी 11th class जो वो तो पूरी की पूरी बरबाद हो चुकी है तो क्या sir अभी भी ऐसा possible है कि हम पूरी 11th class का syllabus 0 से start करके पहले 11th का complete करें उसके बाद में 12th का syllabus जो वो भी आपको करना है तो क्या यह ऐसा possible है पहला सवाल तो बच्चों आपका यह ही है तो आगे नियार इसका अगर जवाब की बात करूँ तो यह बिल्कुल possible तो है अगे यह सारे student के लिए possible नहीं है क्यों नहीं है क्योंकि यह उन student के लिए possible है जो real में करना चाहते हैं जिनमें real में ऐसा जुनूल है कि उसको करना ही उसको जही जो वो करेक करना तो वो बिल्कुल कर सकता है अगर आपका mindset जो वो right direction में है अगर आप real में बच्चों करना चाहते हो तो अभी भी आपके पा में बच्चों जेमेन के अगर फर्स्ट अटेम्ट की भी बात करें तो आपके पास में 12 मेंस का तो आप कर सकते हो तो पहला स्टेप तो बच्चों आपका यही कि अगर आपका mindset right direction में है अगर आप उस चीज को process कर पा रहे हो अपने mind में तो जरूर जो आप बच्चों बैक time है no doubt क्योंकि जन बच्चों ने 11 कर लिया तो उनके comparison में time आपके पास में कम है तो ऐसे case में बच्चों आपको right guidance की बहुत जरूरत है right guidance का मतलब obviously बात है कि right guidance का मतलब आपके जो बड़े भाई भाई भाया हैं वो तो आपको guide करते रहते हैं यूट्यूब पे बहुत सारे channels जो इस टाइब के है बट यहां पर यहां पर real academic guidance की बात कर रहा हूँ जो obviously वो लोग आपको ज्यादा बेटर तरीके से दे पाएंगे जो बहुत जो उन्होंने जो अपनी journey जो जी है उसके अंदर जो उनको problems face हुई वो अपने experience के basis पे आपको चीज़े जो बता रहे होते हैं बट actual में क्या होता कि सबकी needs जो अलग-अलग होती है आपकी needs अलग है किसी दूसरे बच्चे की needs जो अलग-अलग होती है तो उसको सही तरीके वो बच्चो आपको यहाँ पर guide करने वाले हैं तो नीचे जो telegram group का link दिया वहाँ पर आप उसको join कर लीजिए उनके sessions वहाँ पर लगातार होते रहते हैं वहाँ पर बच्चो आपको personally guide करेंगे जिस भी तरीके की guidance आपको चाहिए सारी चीज़े आपको वहाँ पर मिलने व waste हुआ है वो किस वज़े से हुआ है क्योंकि अगर मान लो कि आपको reason नहीं पता होगा तो वो mistakes आपकी अभी भी होंगे ऐसा नहीं कि वो mistakes बच्चो आपके आने वाले time में भी होंगे तो जब तक आपको अपनी mistakes नहीं पता होंगी तब तक आप उनको remove जो वो नहीं कर क्या आपकी health issues जो वो भी हो जाते हैं या फिर और कोई जो भी वज़ा है तो उसको आप पहचानिए और फिर अगला जो target बनाएगी पहले आपको mistakes जो बच्चो remove करनी है क्योंकि जब तक वो mistakes remove नहीं होगी तो ऐसी गलतिया जो बच्चो आपसे बार-बार होती रहेंगी च चाहिए तो यह मैं आपको बता देता हूं कि जैसे दो टाइप के confusion हो सकते हैं क्या हमें पहले अभी 11 का पूरा का पूरा syllabus जो है वो complete करना चाहिए या फिर हमें 12th class जो वो start करना चाहिए 12th फोकस करना चाहिए क्योंकि हमें board देना है तो अगर मैं सच बता हूं तो दोनों ह जो approach है वो दोनों ही गलत है क्योंकि 12th class के syllabus के जो chapters है उनके लिए बच्चो आपको 11th class के जो chapters है जो must do chapters होते हैं वो आपको आना बहुत जरूरी है अगर वो chapters के basic अगर आपको नहीं आते तो बच्चो मान के चलिए कि 12th class का syllabus जो उसको आप ज्यादा अच्छे तरीके से नह basic maths है basic maths में अलग अलग टाइप की चीजे होती है जैसे inequalities है greatest integer function है log rhythmic function है fractional part function है यह सारी चीजे quadratic equation trigonometry similar way physics और chemistry चैप्टर और यह भी यहीं पर बच्चो आपको टेलिग्राम ग्रूप पे मिल जाएंगे इसलिए बोलना हूं कि जल्दी से जल्दी जल्दी जोइन कर लो सारी चीजे आपको एक ही जगह पे पूरे विवस्ते धंग से मिल जाएंगे तो आपको पहले क्या क क्या है कि यूट्यूब पे वन शोट वीडियो जो वो अवेलेबल है तो उनकी यह से करें या फिर लोंग वीडियो देखें तेरे यहां पर आपको रिकमेंट करूँगा कि वन शोट जो वो सिर्फ और सिर्फ रिवीजन के लिए होते तो यह वहां से आप अपनी प्रेपर हो रहा है डिस्क्रिप्शन में इसकी पूरी की पूरी डिटेश जो वो भी दी हुई है वो आप चेक आउट कर सकते हो एक्चुली यह बैच इसी परपस से बनाया गया है कि जिन बच्चों का 11 जो वो वेस्ट हो चुका है वो भी हिम्मत ना हारे वो भी उसी के बराबर मेह चेप्टर्स है वो स्टार्ट किया जाएंगे तो इस बैच को यार काफी स्टुटेंट ओलेडी जोइन कर भी चुके हैं अभी स्पेसल फी बेनेफिट पर आपको मिल सकता तो जल से जल्दियार आप इसको जोइन कर सकते हो एटीब स्टार की एप पर वेबसाइट से जाग तो आपको पहले रिकमेंड करूँगा कि पहले ये वाले जो चेप्टर्स अब आप सिरफ और सिरफ जे में लेवल तक के कीजिए अभी आपको सीधा डारेक्ली आप जे एडवांस लेवल तक के सोचोगे तो उसमें सोच सोच के बटा परेशान होगे और डिप्रेशन में जाओगे और आगे की लिए चीज़ा आपके लिए मुश्किल होगे आपका अभी में फोकस होना चाहिए कि आपको confidence गेंड करना है जो कि अभी बिल्कुल नहीं रहा है क्योंकि आपने 11 पे कुछ पढ़ा नहीं है तो आप सबसे पहले जो 11 के मस्टू चेप्टर से उनको आ अगर आपको mock test से डर लगता है कि sir मैं mock test देना चाहता हूँ बट marks कम आते तो उससे मैं demotivate हो जाता हूँ तो यार यह चीज़ तो नहीं चलने वाली क्योंकि finally तरको जेए का exam देना है वो भी as a mock test ही है वो भी एक तरीके का mock test ही होता है तो चाहें marks मेंटा कम आएं लेकिन mock test जो उसको लगातार attempt करते रहो analyze करते रहो कि कहां पर आपकी mistakes हो रही है और उन mistakes को दिरे दिरे जो remove करते रही है अगला जो important part आता है कि अच्छा ठीक है sir 11th के must do chapters कर लिए बात समझ में आ गई उसके बाद में 12th class का syllabus जो वो start कर दिया ये भी ठीक है लेकिन जो 11th के बचे जो इन किया जैसे ये जो particular gladiator बैच से इसके अंदर तो हम obviously इस चीज़ का खास ध्यान रखेंगे कि November end तक आप अपना 11th और 12th दोनों class का syllabus जो बहुत ही systematic ढंग से जो complete कर पाओ तो यहां पे जो 12th class का एक बार पूरा का syllabus हो जाएगा ताकि आपकी board की preparation जो है वो भी आपके mind में ऐसा ना रहे कि अभी तो board का syllabus नहीं वो कैसे करेंगे तो वो वाली जो problem हो भी आपकी 12th class के chapters के साथ में खतम हो जाएगी और उसके बाद में जो बच्चो जब time बचेगा तो उसके अंदर आपके 11th के जो remaining chapter 7 का revision आपको करवाया जाएगा तो यहार बस यही सारी चीज पर पूछ सकते हैं फिर नीचे comment section में पर बच्चो पूछ सकते हो ओके students best of luck